नमस्कार साथियों Books Readers Hub YouTube चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल में हम आपके लिए बुक समरीज और मोटिवेशनल स्टोरीज बीडियो लाते रहते हैं। आज हम आपके लिए महात्मा बुद्ध की मन पर नियंतरन की बौध कहानी लेकर आए हैं। मन में उठ रहे सवालों को कैसे शांत करें। बेचैनी को कैसे शांत करें। इस कहानी में में आपको चार ऐसी आद्तों के बारे में बताने वाला हूं जिसे आप अपने जीवन में अपना कर एक अच्छी जिन्दगी जी सकते हैं और अच्छे कामों में अपना जीवन व्यती अगर आप इस कहानी को शुरू से लेकर अंत तक सुनते हैं, तो यहाँ पर बताई गई यह चार आत्तें आपकी पूरी जिन्दगी को बदल सकती हैं। यह चार आत्तें छोड़ दो, मन हमेशा शांत रहेगा। एक बार किसी राज्यका राजकुमार महात्मा बुद्ध के पास आता हैं और वह महात्मा बुद्ध से कहता है। आप हमेशा कहते रहते हैं कि ध्यान करो, ध्यान करो। लेकिन मेरे लिए ध्यान करना तो दूर की बात मैं कुछ समय के लिए अपनी आखे बंद करके शांती से भी नहीं बैठ पाता हूं। मेरा मन इतना बेचैन है कि यह हर समय कुछ ना कुछ सोचता रहता है। लेकिन जब मैं इन्हें रोकने में अस्फर हो जाता हूं तो मैं ध्यान को तोड़ कर बैठ जाता हूं। इतनी बाते कहने के बाद वह महात्मा बुद्ध की ओर देखता है और कहता है। बुद्ध आप मेरी इस समस्या का कोई समाधान बताएं। बुद्ध ने कहा में क्या समाधान बता सकता हूं। सोचो तुम्हारा ही मन है लेकिन यह तुम्हें कुछ देर तक आख बंद करके बैठने भी नहीं देता है। कितना आजाद कर रखा है तुमने इसे। राजकुमार ने कहा बुद्ध मैंने बहुत सोचा लेकिन मुझे अपनी इस समस्या का कोई समाधान समच नहीं मिला। इसलिए मैं आपकी शरण में आया हूं अब आप ही कोई रास्ता दिखाए। बुद्ध ने कुछ देर तक राजकुमार के चहरे की तरफ बड़े ध्यान से देखा और फिर कहा। ठीक है तुम ये चार आत्तें छोड़ दो और फिर तुम्हारा मन लगने लगेगा। राजकुमार पूरे ध्यान लगा कर बुद्ध की बाते सुनने लगा। बुद्ध ने कहा, पहली आदत दूसरों के मन को पढ़ना छोड़ दो। उसे नीचा दिखाना चाहते हैं। उसकी मदद नहीं करना चाहते, और ऐसी ही ना जाने कितनी सारी नकारात्मक बातें ये लोग दूसरों के प्रती अपने अंदर बैठा लेते हैं, फिर उनके बारे में ही सोचते रहते हैं, उनसे बदला लेने के तरीके सोचते रहते हैं, उन्हें नीचा दिखाने के मौके ढूंडते रहते हैं, और दूसरों के प्रती यही नकारात्मक सोच इन्हें दुखी करती है, और पढ़ना ही है, तो खुद के विचारों को पढ़ना शुरू करो कि तुम्हारे अंदर क्या चल रहा है। कहीं तुम नकारात्मक सोच, शिकायत या बुराई करने जैसी आदतों के शिकार तो नहीं हो रहे हो। बुद्ध ने कहा, दूसरी आदत ये सोचना की असफल हो गए हो तो लोग हंसेंगे। हंसने 2. लोगों को असफलता पर हंसना तो लोगों का धर्म है क्योंकि अगर तुम सफल हो जाते तो यही तो वो लोग हैं जो तुम्हारी तारीफ करते तुम्हें सम्मान देते तुम पर गर्व करते अगर तुम अपनी सफल होने पर दूसरों से तारीफ की उम्मीद करते हो तो अपनी अस्फलता पर उनके हंसने से तुम्हें दुखी नहीं होना चाहिए और समस्या ही यही है कि हम इनसान अस्फलता को बुरा मानते हैं, जबकि अस्फल होना सफल होने से भी ज्यादा जरूरी है. क्योंकि बिना अस्फल हुए सफल इनसान के अंदर घमंड और दूसरों को खुद से छोटा समझने की भावना पैदा करती है, जबकि अस्फलता हमें विनमर रहना, धैर्य रखना और लगातार प्रयास करना सिखाती है. इसलिए अस्फलता को बुरा मत समझो और अगर तुम्हारे काम में अस्फल होने की संभावना नहीं है, तो इसका अर्थ है कि तुमने अपना लक्ष अपनी क्षमताओं से छोटा बनाया है, और अगर लोग तुम पर हस नहीं रहे, तुम्हें ताने नहीं मार रही हैं, इसलिए अस्फल होने और लोगों के हंसने से डरना बंद कर दो, बुध्ध ने आगे कहा, तीसरी आदत समय को काटना छोड़ दो, लोगों को लगता है कि वो समय को काट रहे हैं, लेकिन असल में समय हर बार उन्हें काट रहा है, लोगों के द्वारा समय को व्यर्थ के काम और वह यह है कि उन्हें लगता है कि उनके पास बहुत समय है, जबकि सच्चाई यह नहीं है क्योंकि उनसे पहले वाले लोगों को भी यही लगता था कि उनके पास बहुत समय है. लेकिन उन्हें पता नहीं चल पाया कि कब समय बीथ गया और उनका बुलावा आ गया और जब तक उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ. तब तक समय उनके हाथ से निकल चुका था. बस पश्चाताप रह गया था कि सारा जीवन व्यर्थ के कामों में बर्बाद कर दिया और फिर वो चले गए. इस दुनिया से बिना खुद को जाने, बिना इस जीवन की सक्चाई को समझें. इसलिए जब तक यह जीवन है, इसे अच्छे कामों में लगा. खुद को जानने में, दूसरों की मदद करने में, लोगों को सही राह दिखाने में, मानवता के कल्यान में और दूसरी बात समय को बर्बाद करने से आज तक किसी को खुशी नहीं मिली है. हालांकि समय काटने से तुम्हें क्षणिक खुशी तो महसूस हो सकती है, लेकिन जब तुम्हें होश आता है, और तुम देखते हो कि कितना सारा समय बर्बाद किया जा चुका है, तब तुम्हें खुद पर क्रोध आता है, और तुम पश्चाताप के भाव से भर जाते हो, और फिर यही पश्चाताप का भाव तुम्हारे अंदर तनाव पैदा करता है, और तुम बेचैन हो जाते हो, और लगातार अपनी उस गलती के बारे में सोचते रहते हो, फिर तुम्हारा किसी भी काम में मन नहीं लगता, और तुम उदास रहने लगते हो, और यह चक्र ल बड़े लोग नहीं कर पाए, तो मैं कैसे कर पाऊंगा? असल में दूसरों से खुद की किसी भी चीज में तुलना करना ही व्यर्थ है. सबकी परिस्थितियां अलग है. सबकी सोच अलग है. और क्या हुआ? अगर दूसरे नहीं कर पाए, तो हो सकता है कि तुम ही कर जाओ, क्योंकि अक्सर वही लोग इतिहास रचते हैं, जिनसे ज्यादा उम्मीद नहीं होती और फिर हो सकता है कि जिसे तुम बड़ा समझ रहे थे, जिसके लिए तुम सोच रहे थे, कि उसने बहुत मेहंत की है, बहुत प्रयास किया है. उसने कभी उतना प्रयास किया ही ना. हो, केवल मेहंत करने का दिखावा किया हो, क्योंकि ज्यादातर लोग कभी उतनी मेहंत करते ही नहीं है, जितनी उन्हें अपने लक्ष प्राप्ती के लिए करनी चाहिए, और दूसरे लोगों के. सामने यह दिखाने का प्रयास करते रहते हैं, कि मैंने तो बहुत मेहंत की थी, लेकिन मेरी. किस्मत ही खराब थी, और यही वो लोग हैं, जो दूसरों को बातों ही बातों में कहते रहते हैं, कि जब इतनी मेहंत करने के बाद मैं सफल नहीं हो पाया, तो तुम कैसे हो पाओगे? लेकिन अंदर ही अंदर यह इस बात को जानते हैं, कि उन्होंने कभी उतनी कोशिश नहीं की थी, जितनी उन्हें करनी चाहिए थी. यह बस दूसरों की नजरों में अपनी इज़्जत बचाने के लिए और इस दर्से की कहीं दूसरा व्यक्ति इनसे आगे ना निकल जाएं. यह अपने अधूरे प्रयास से घबराते रहते हैं, और दूसरों को डराते रहते हैं, कि जब मैं नहीं कर पाया, तो तुम कैसे कर पाओगे? इसलिए किसी दूसरे असफल व्यक्ति को देखकर ये सोचना छोड़ दो कि तुम यह सफल हो जाओगे. तुम बस अपना सर्वश्रिष्ट प्रयास करो और बाकी सब समय पर छोड़ दो. बुध्ध ने आगे कहा, अगर तुमने ये चार आत्ते छोड़ दी, तो तुम्हारा मन एकदम शांथ हो जाएगा, और फिर तुम जहां चाहो वह अपना मन लगा सकते हैं. इतना कहकर बुध मौन होग और राजकुमार को भी अब समझ आ चुका था, कि उसे क्या करना है. उसने मन ही मन उन चारों आत्तों को छोड़ने का निश्चय किया, और बुध का धन्यवात कर वहां से चला गया. दोस्तों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, कि हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, अगर मैं कोई काम करता हूँ, तो लोग उसे काम को लेकर हसेंगे, इसके अलावा हमें अपना व्यर्थी समय बरबाद नहीं करना चाहिए, इस दोस्तों उम्मीद करता हूँ महात्मा बुद्ध की मन पर नियंतरन की बौध कहानी आपको जरूर अच्छी लगी होगी दोस्तों मन पर नियंत्रन की बौध कहानी आपको पसंद आई हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताए और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसी ही इंटरस्टिन मोटिवेशनल स्टोरी वीडियोज लाते रहे धन्यवाद, जय हिंद